हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका InterviewClasses में। हम बात करेंगे अपने संज्ञा टॉपिक के बारे में। संज्ञा टॉपिक आपके सवाल पूछा ही जाएगा, आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा एट्थ क्लास के, ठीक है ना। तो क्या है, कितनी संज्ञाएं होती हैं, क्या भेद होते हैं उनके, उनके बारे में बात करते हैं और बेहतरीन ढंग से यहाँ पे क्वेश्चन देखेंगे, आपको एकदम आसानी से समझ में आ जाएगा। संज्ञा किसे कहते हैं? जिन शब्दों से किसी वस्तु, व्यक्ति या स्थान अथवा गुण का बोध होता है उन्हें हम क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। परिभाषा अच्छे से याद कर लीजिएगा। संज्ञा के कितने भेद होते हैं उनके नाम बताइए। तो संज्ञा के तीन भेद होते हैं, मुख्य रूप से तीन भेद हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा, ठीक है ना। ये ध्यान रखना। इसके और भी भेद हैं लेकिन आपके सिलेबस में तीन दिए हुए हैं, ठीक है ना, नहीं तो इसके पांच भेद भी पढ़ते हैं हम, ठीक है ना। आपको ये तीन भेद याद रखने हैं, आपको तीनों में से पूछे जाएंगे, ठीक है ना। फिर देखिए कौन सी व्यक्तिवाचक संज्ञा, जब व्यक्ति विशेष का बोध हो उसे व्यक्तिवाचक। जातिवाचक, जातिवाचक मतलब जब समूह का बोध हो, और भाववाचक मतलब ऐसी चीज जो भाव हो, मतलब नजर नहीं आती हो, दिखती नहीं हो, उसे हम कहते हैं भाववाचक संज्ञा। अब सवालों से आप एकदम समझ जाओगे। सुंदरता में संज्ञा है, आपने कहा सुंदरता, क्या हम सुंदरता शब्द है, ये किस प्रकार का एक भाव है सुंदरता, ठीक है ना। हम सुंदरता को देख नहीं सकते। कोई कहेगा कि हाँ सुंदर व्यक्ति को देख सकते हैं, हम सुंदर व्यक्ति को देख सकते हैं, सुंदर बच्चे को देख सकते हैं, बच्ची को देख सकते हैं, लेकिन सुंदरता नहीं देख सकते। हम कह नहीं सकते हैं सुंदर कितना है कि बहुत सुंदर, कितना सुंदर है, कह नहीं सकते कि एक सुंदर दो सुंदर ऐसे। तो ये सुंदर एक भाव है सुंदरता, ठीक है ना। तो क ऑप्शन करेक्ट। कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा है? तो देखिए सोना, विद्यालय, फूल, पशुता। तो हमने कहा सोना एक चीज़ का नाम है, विद्यालय चीज़ का नाम है, फूल चीज़ का नाम, पशुता ये क्या एक गुण है। तो भाव क्या होता है? जिसको हम देख नहीं सकते, महसूस किया जाता है, वो होगा, ठीक है ना। तो पशुता ऑप्शन। रमेश ने सुरेश के साथ मित्रता का निर्वाह किया, इसमें भाववाचक संज्ञा है। आपने कहा भाववाचक संज्ञा इसमें है मित्रता, मित्रता एक भाव है। सुरेश, रमेश ये क्या हो गए? व्यक्तिवाचक हो गए, ठीक है ना। और ये मित्रता होगी भाववाचक। राष्ट्रपति भवन में संज्ञा है। अब राष्ट्रपति भवन में संज्ञा कौन सी है? तो आप कहोगे व्यक्तिवाचक है या जातिवाचक, भाववाचक। आपने कहा भाव तो यहाँ है नहीं, ठीक है, समूह है नहीं, ठीक है ना, जाति या फिर व्यक्ति। तो आपने कहा जाति समूह का बोध करा था, कहने का मतलब जाति, जैसे हमने बोल दिया लड़का, तो अब जितने भी लड़के हैं वो सारे लड़के इसमें आ गए, ठीक है ना। जबकि व्यक्तिवाचक संज्ञा राष्ट्रपति भवन एक व्यक्ति विशेष है, ठीक है ना। अगला देखिए, विशेषण से बना भाववाचक संज्ञा है। तो विशेषण से कौन सा शब्द बना है? आ, कलाई, महान या लड़कपन या ऊंचाई। तो आपने कहा ऊंचाई है, क्यों? क्योंकि ऊंचा क्या है? किसी आदमी की विशेषता होना है। विशेषता क्या है? ऊंचा होना, और ऊंचाई से ऊंचाई एक भाव बन गया अब, ठीक है ना।
कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा है? मतलब जातिवाचक संज्ञा कौन सा शब्द है? गोपाल, हमने कहा ये तो व्यक्तिवाचक है। पुष्प, पुष्प जातिवाचक है। क्यों? क्योंकि पुष्प बहुत सारे होते हैं। कौन कौन से? आपने कहा पुष्प होंगे अपने मोगर का, चमेली का, गुलाब का, ठीक है ना, तो ये हो गया अपने पुष्प। कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा है? तो हम कहेंगे ऊंचाई भाववाचक है, अभी हमने बात की, ठीक है ना। अगला देखिए, आपको ये भी सवाल पूछे जा सकते हैं कि भाववाचक संज्ञा बनाइए। तो देखिए बहुत ईजी है, मित्रता बन जाएगा, मित्र का, बच्चा का बचपन, मानव का मानवता, युवा का यौवन, लघु का लघुता, सजना, सजना का सजावट, पूजा, पूजन का पूजना यानी पूजा, वीर का वीरता, ठीक है ना। ये बहुत आसान है, इसको आप वीडियो पॉज करके आराम से पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। तो इसको अच्छे से देख लीजिएगा ताकि एग्जाम में यहाँ से आपके मार्क्स नहीं कटेगा। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बेहतरीन ढंग से तैयारी करते रहिए, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।